Hello friends, आज हम रिभू करेंगे Bono Mac 20 Tablet की Bono Mac 20 Tablet किन-किन समस्था में यूसेज किया जाता है इसका डोसेज क्या होता है इसका प्राइस क्या होता है और इसका साइड एफड क्या क्या हो सकता है आज हम जानेंगे इसी वीडियो में जानने के लिए वीडियो कांट जुरूर देखे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करे तो चलिए वीडियो शुरू करते है यह देख सकते है Bono Mac 20 टेबलेट इस टेबलेट को Maclods Pharmaceutical Company ने बनाता है इसके MRPA फ्रेंस दिया गया है तो आई ये जानते हैं किनकिन gute में यूश हो गया है घारेश कारण ओको पेट में जलन होता है दरद होता है पेट बारी रहा है और साती में लुटा है धक्र होता है और आपको ऐसर हो गया है आभी इस टैबलट को दिया जाता है फ्रेंस अब कुछ ओयली फूट खाने के बाद तूरंद गैस हो जाता है उस गैस को कम करने के लिए इस टैबलेट को इस्तिमाल किया जाता है या फिर कुछ दवाई इस्तिमल कर रहा है या फिर एंटिबडिक दवाई इस्तिमल कर रहा है तो साथ में इस टेबलेट को दिया जाता है ताकि पेट में गैस ना बने फ्रेंस गैस, एसिडिटी और अलसर के लिए बहुती अच्छा दवाई है ये ये लेटिस्ट मॉलिकूल टेबलेट है तो बात करें इसका डोसेश की ये टेबलेट सिर्फ एडल के लिए होता है और ये टेबलेट सुबा खाली पेट लेना होता है इसका कुछ कुछ कॉमन मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई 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 जय हिंद टेक्यार